Hello students, welcome to today's class session. आज के क्लास में हम लोग jee mains का एक टॉपिक चूज किए हैं जो कि है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पार्ट से। आज का मेन प्रॉब्लम जो है हम लोग सॉल्व करने वाले हैं वो थोड़ा यूनिक रहेगा। ओके, electric flux हम लोग निकालेंगे। As we know electric flux निकालना बहुत ही आसान होता है, बट इस केस में हम लोग electric flux through a circular disc हम लोग निकालने वाले हैं। तो सर्कुलर disc से, सपोज एक पॉइंट पे एक चार्ज रखा हुआ है और कुछ ही डिस्टेंस पे एक सर्कुलर disc रखा हुआ है, तो उस disc से कितना flux होगा एट अ सर्टेन डिस्टेंस, तो वो हम लोग आज निकालने वाले हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग एक, अ, disc यहाँ पे ड्रॉ करते हैं कुछ इस तरीके से। ये हो गया disc, और यहाँ पे सपोज एक चार्ज है, प्लस चार्ज। तो एक्चुअली क्या होगा, प्लस चार्ज से यहाँ पे इस तरीके से वेरियस डायरेक्शन में क्या होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड निकलेगा। अभी ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड इससे कुछ इस तरीके से पास होगा। ओके, इस तरीके से पास होगा। बट हम लोग flux का डेफिनेशन क्या चाहते हैं? Flux तब हम लोग बोल सकते हैं या फिर निकाल सकते हैं जब कोई सरफेस से नॉर्मली पास होता है। Okay, uh, when electric field lines passing through an area normally, okay, normally जब पास होता है तब, यानी कि ये जो लाइन हम लोगों ने ड्रॉ किया, अगर इस लाइन को हम लोग इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं या फिर ले सकते हैं, तब हम लोग flux निकाल सकते हैं। बट यहाँ पे डिफरेंट एंगल करके ये डाइवर्ज हो रहा है, ओके, तब हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड किस तरीके से निकालेंगे उसका हम लोग, आ, एक इलाबोरेट करके एक्सप्रेशन निकालेंगे। ओके, तो यहाँ पे देखिए कि सपोज ये जो हम लोगों ने पकड़ लिया एक disc है जिसका रेडियस सपोज आर है। ओके, तो हम लोग यहाँ पे इस डिराइवेशन एक पार्ट करने के लिए हम लोग क्या पकड़ेंगे, एक एलिमेंटरी पोर्शन हम लोग यहाँ पे कंसीडर करेंगे। कुछ इस तरीके से देखिए, यहाँ पे इस तरीके से एक एलिमेंट्री पोर्शन, ओके, देख सकते हैं, ऑफ रेडियस एक्स। ओके, और यहाँ से जो लाइन यहाँ पे बन रहा है, यहाँ पे एंगल बन रहा है थीटा। ओके, और ये डिस्टेंस सपोज एल हम लोग पकड़ रहे हैं, यहाँ पे अच्छी तरीके से रब कर देते हैं इसको। ओके, ओके, सिंपल रखने के लिए इसको यहाँ पे प्लस क्यू है और ये जो डिस्टेंस है वो सपोज एल है, एल डिस्टेंस, ओके, सेंटर से एल डिस्टेंस है, सेंटर ओ, ओके, ओके, ओ से, अ, जो चार्ज है यहाँ पे वो एल डिस्टेंस पे रखा हुआ है। और जो रेडियस है, सपोज रेडियस हम लोग आर पकड़ लेते हैं, आर, फाइन। तो अभी हम लोग क्या निकालेंगे, एक्चुअली flux निकालेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो एलिमेंट्री पोर्शन है उसका एरिया निकालते हैं, ओके। तो area of elementary portion, elementary portion कितना होगा, suppose D S is equal to two pi x D x, वो हम लोग को पता है ऑलरेडी, ये एक, अ, रेक्टेंगुलर शेप होता है जिसका जो रेडियस है आर है, तो उसका सरकमफ्रेंस कितना होगा, two pi x into D x हो जाएगा, okay, two pi x D x, fine. इसको हम लोग इक्वेशन वन रखते हैं। नेक्स्ट अभी हम लोग डी फाई यानी कि flux जो है, flux का फॉर्मूला हम लोग को पता है, is equal to E D S cos theta, we know that E dot D S, तो E D S cos theta. तो ई का फॉर्मूला कितना होगा, K, K means one by four pi epsilon naught, Q divided by L square plus X square होता है कि नहीं, क्योंकि ये जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस है root over L square plus X square, fine, using Pythagoras theorem, okay. ये जो थीटा एंगल बन रहा है, ये जो लेंथ है, इस लेंथ का डिस्टेंस है L square plus X square, तो इसका स्क्वायर, तो यहाँ पे रूट उठ जाएगा यहाँ पे, फाइन, इंटू डी एस का वैल्यू है two pi x D x into cos theta, यहाँ पे क्या बन रहा है, कॉस थीटा बन जाएगा बेस बाय हाइपोटेनियस। तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं L divided by, uh, L square plus X square whole to the power half, fine. अच्छा, तो हम लोग इसको, अ, इस तरीके से रख सकते हैं कि क्यू, अ, एल डिवाइडेड बाय, अगर हम लोग के का वैल्यू यहाँ पे अगर हम लोग पुट कर देंगे, अ, फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, तो यहाँ पे बन जाएगा टू एप्सिलॉन नॉट रह जाएगा, ओके, और यहाँ पे रह जाएगा x d x divided by इन दोनों को मिला के L square plus X square whole three by two रह जाता है, फाइन। तो अभी हम लोग, अ, टोटल flux निकालने के लिए इंटीग्रेशन करेंगे। So total flux Total flux phi will be equal to यहाँ पे Q L by two epsilon naught बाहर रह जाएगा, integration zero to R, it will be x d x divided by L square plus x square whole three by two. मैं यहाँ पे इंटीग्रेशन पार्ट थोड़ा स्किप करने वाला हूँ, आ, क्योंकि मुझे पता है आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं, घर पे ट्राई कर सकते हैं। तो इसका वैल्यू आ जाएगा minus one divided by root over L square plus x square, okay, zero to R, one by root x minus root x ऐसा आता है। तो इट विल बी, अगर हम लोग यहाँ पे, आर का वैल्यू बिठाएंगे, सो क्यू एल, यहाँ पे एल कट जाएगा actually by two epsilon naught, यहाँ पे रह जाएगा one minus L divided by root over L square plus R square, because x के जगह पे हम लोग एक्स बिठाएंगे, ओके।
तो ये जो अभी फॉर्मूला निकल के आया, okay, which is phi is equal to इतना, इस फॉर्मूला के मैं अभी बॉक्स करके देता हूँ। So this is the ultimate formula
जो हमारे पास है। आ, ये फॉर्मूला किसका है? ये फॉर्मूला disc का है, ओके, disc, फाइन। सो इस तरीके का क्वेश्चन अगर आते हैं जहाँ पे L का वैल्यू दिया रहेगा, ओके, इसका वैल्यू L का वैल्यू विल बी गिवन और R का वैल्यू विल बी गिवन, तो हम लोग इजीली इस फॉर्मूला पे बिठा सकते हैं to find out the flux, flux निकालने के लिए, ओके। तो आई होप ये वाला जो सिर्फ आप लोगों को क्या करना है, ये, ये जो इक्वेशन है ये याद रखना है, दिमाग में रखना है, दो तीन बार प्रैक्टिस करना है ताकि आप लोग इजीली से याद रख सकें, ताकि इस टाइप ऑफ क्वेश्चन को इजीली आप लोग सॉल्व कर सकते हैं डायरेक्टली, क्योंकि ये डिराइवेशन पार्ट करना jee mains में पॉसिबल नहीं है, तो आप लोगों को डायरेक्टली ये जो फॉर्मूला है ये याद रखना है, ओके। तो आई होप आप लोगों को ये जो डिराइवेशन है वो आप लोगों को समझ में आ गया और फॉर्मूला को भी समझ में आ गया। तो नेक्स्ट क्लास में और एक न्यू प्रॉब्लम लेके हम लोग आएंगे। Thank you.